हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक स्वागत है आप सब का मेरी यूट्व चैनल जमिल कलेक्शन पर मैं हुवेखार अगर आपने तक मेरी यूट्व चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो नीचे दिये वे रड कलर के सब्सक्राइब बेटन पर क्लिक कर लीजे दोडिये यहां भी हमारे शफी भई है सलाम अलेकम बई वालेकम सलाम आप मैं और आपको और सारह के तालुक से फैब्रिकेशन का सारा कुछ काम आप शुरू से करते हैं आप और साथी में किसी का गोड़ का नया सेटप बन रहा है तो वह भी का आप करके दे रहे हैं उसका एका अस्याज यहां पर है वह भी बताएंगे शाथ आपके पास पीछे स्ट पर लोगों को चौक यह शुरू करते वीडियो शमाशा वाह काफी यहां पर शुपई बना रहे है के साथ आ रहा है एक तैम शुपई आट अ रहा है अच से दस बकर चुनि भी दाल सकते हैं उपर घांस भी पत्ता वगरा जो भी रहता हो चलिए आगे बढ़ते हैं नीचे से लेना पड़ेगा फीडर्ग भी ओपन फीडर्ग से लास्ट प्राइज आपने 14 रुपर रखाता है इस बार कितना प्राइज है इसमें भी आट से दस बक्रे आराम से खा लेंगी यह लास्ट आइम हम लोग प्लैन कर रहे हैं थे इसके बारे में मैंने आपको बताया था सिंगल फीडर भी बनाने वाले थे जिसमें बक्रा होगा तो एक बक्रा आराम से खाएगा और बक्री पड़ेगा यहां पर एक और फीडर है आपके पास माशाला फूरा मेटल में आ रहा है और इसके अंदर लेवल सेट कर सकते हैं बचे है तो नीचे भी कर सकते बड़े है तो उपर भी कर सकते और इसकी बी कपैसिटी काफी अच्छी है 8-10 जानवार इसमें भी आराम से यहां पर कस्टमर की डिमाइंड थी कि उनने सगेंठ फ्लोर पर लेके जाना है तो जितना हो सकते हैं लाइट वेट बनानाने के लिए कस्टमर ने रिक्वेस्ट की थी उस हिसाब से यहां पर दो रूम बनाएं शफीब वई ने पहला रूम यह आ रहा है तो शफी भाई इ यहां पर फीडर लगाया हुआ है अच्छे से फीडर को आप आराम से निकाल कर धो भी सकते हैं एक बड़ा बकरा हो या दो-तिन बकरिया हो आराम से इसके अंदर एक रूम में आ जाएंगे इस्छाला और सेम साइस का यहां पर सेकेंड रूम भी बना कर रखा है परावर्ट से खटके वगरा सब कुछ लगा कर रखे हैं बाहर सेम फीडर लगा कर रखा है तो यहां पर कस्टमर की डिमांड पर जैसा उनका डिमांड था उस हिसाब में लाइट वेट में अच्छा बहतरी इनकाम यहां पर शपी बगाने के लिए उनके लिए पूरा केश र बना कर रखिए नॉर्मली केजस में आपने देखा नहीं होगा पानी के लिए बखिट लगाने के लिए जो फैसिलिटी शपी बई ने दी है शपी बई सेम साइज का सेम कैपैसिटी गा अगर कोई केज बनवाना चाहता है तो अंदाधातन क्या प्राइस तक बन जाएगा जोड़ा पतना तक बनीगा तो और जुदा जो है मेटल के उपर डीपर्ट है और इससे मेहिंगे बनेगा अब जैसा कस्टमर का डिमांड था लाइट वेट में होना चाहिए उनको छट पर लेगे जाना है कि हिसाब में आपने 14 से 15,000 में ये केज तयार किया है अगर कोई ह अगर चाहिए तो फॉलिटी के हिसाब में पैसे बढ़ जाएंगे अगर चौकियां भी दिखा देते हैं माशालला काफी अच्छा कलेक्शन लाए है इससे पहले भी शपी बही की मैंने चौकियों की वीडियो दाली थी तो शपी वई माशालला एक बड़ा बकरा भी आ जाएगा इसके उपर और साथी साथ बकरियां भी आराम से ठेड़ जाएंगे अगर दो चौकियों को अगर चिपकाते हैं तो तीन बकरियां एक साथ ठेड सकते हैं चौकि का साइज क्या रहा है इसका चार फीट पर सवा त फीट चौकि का साइज आ रहा है एक चौकि के लिए क्या डिमान्ट कर रहा हैं फिक्स फ्राइब ने बटा रहे हैं एक कर दोस्तों कि लोग ने काफी लोग दिमांड कर रहे है थे उसके चलते काफी सारा इस चौक शपी बाई ने मंगा कर रखा है अगर किसी की कि वाडर चाहिए तो ज्यादा चौकी भी चाहिए तो आड़ार दे सकते हैं एक आड़ास दिन पहले और देना होगा इंशाला उन्हें भी मिल जाएंगे शपी बाइब वीडियो को खतम करने से पहले एक आपका कांटेक नमबर बताई है अगर कोई बी यह से आ रहे हैं तो भादूर पूरे से आ रहे हैं तो नौना नमबर रोट पे चिंतलमें में पे आपके कॉंटेक्श करने का कुछ पटिकूलर टाीमिंग है तो नहीं वह चाहूंगा नौ से पहले करें तो बहुत भाएतर रता उसके आपसे बात करके अच्छा लगा आज की इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई